हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। मेरे माता पिता और बड़े भाई बहन को चरण स्पर्श, मेरे छोटे भाई बहन को ढेर सारा प्यार। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। और यहाँ पे मॉर्निंग का टाइम है तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और आज है गुरुवार, तो बस गुरुवार का पूजा मॉर्निंग का मेरा हो चुका है। और यहाँ पे चढ़ा देते हैं अपने लिए चाय। और यहाँ देख सकते हैं चाय पत्ती, जब व्रत का हमको चाय बनाना होता है तो उसका चाय पत्ती मैं अलग रखती हूँ। बस ऐसे ही थोड़ा सा जो पैकेट में बचता है और डब्बे भरने से, तो बस उसको ऐसे ही रख देती हूँ फोल्ड करके। और व्रत में मैं वही लेती हूँ क्योंकि डब्बे में होता है फिर भी आ, किसी भी तरीके से वो डब्बे को बच्चे भी छू देते हैं, तो फिर इसीलिए व्रत में उस चाय पत्ती को यूज़ नहीं करती हूँ। यहाँ पे मैं मखाना तोड़ तोड़ के देख रही हूँ क्योंकि कितना भी फ्रेश हो फिर भी व्रत में देख के अच्छे से ही खाना चाहिए। और उसको देख के हमने फ्राई करके अपना चाय वगैरह कर लिया है फ्रेंड्स। अब आ गए हैं चूल्हे के पास, तो आज बनाना है मिक्स साग, यानी सरसों, चना, बथुआ और मेथी, पालक सब कुछ इसमें मिक्स है और इसको बनाएंगे और chulhe ki moti roti बनाएंगे। और छोटा सा ही ब्लॉग है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो एक लाइक और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करिएगा। और यहाँ पे सब जो साग है हमने छौका लगा दिया है और इसको लगाने के बाद छौका मैं आटा भी लगा ले रही हूँ तुरंत, क्योंकि साग जब तक मेरा होगा आटा भी मेरा हो जाएगा। और यहाँ पे आटा भी हो चुका है और साग भी मेरा रेडी हो चुका है। बस थोड़ा सा कलछुल के इससे ऐसे ही मिक्स कर देते हैं, जो जैसे थोड़ा सा जो बारीक हो जाएगा। और सिंपल सा ही साग बनाए हैं आज, मिक्स साग है पर सिंपल से ही बनाए हैं, जैसे लहसुन और मिर्च का तड़का देके ऐसे भी अच्छा लगता है, क्योंकि साग बनाने के कई तरीके होते हैं और सिंपल से भी बनता है, उबाल के और कच्चा जो मिर्च और लहसुन वगैरह डाल के भी बनता है। तो फिर अपने खाने का तरीका अलग-अलग होना <laughs> चाहिए। फिर आ, मैं जैसे भी बना देती हूँ, सब लोग साग पसंद करते हैं, बच्चे भी पसंद करते हैं। तो फिर यहाँ पे हमने कहा साग ही बना देते हैं, इसके बाद से चावल तो बनेगा नहीं, और सृष्टि होती तो मैं चटनी पिसवा लेती। और आज है गुरुवार फ्रेंड्स, तो मैं ज़्यादा कुछ जैसे काम वगैरह भी मेरा नहीं होता है, आप लोग भी खा लीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि आ, थाली तैयार हो चुका है और सनी के पापा को मैं दे के आ चुकी हूँ।
क्योंकि फर्स्ट वाला रोटी हम सेक के रख दिए हैं चूल्हे पे, देख सकते हैं। उसके बाद से दूसरा रोटी है जो उसको सेके तो हमने कहा कि दे देते हैं सनी के पापा खा लें अपना, क्योंकि दवा वगैरह खाए होते हैं मॉर्निंग में नाश्ता करके, तो फिर दोपहर का जो है खाना जो भी कुछ बनता है तो उसको खाने के बाद तो फिर उनको आराम चाहिए होता है। और यहाँ मैं रोटी सेक रही हूँ, तो बस सब सेक चुका है, एक ही बाकी रह गया है, तो इसको भी मैं बेल लेती हूँ और इसके बाद से अपना इसको भी सेक के फिर चलते हैं। जो भी है काम बाकी बर्तन वगैरह का, ज़्यादा कुछ बर्तन भी नहीं हुआ है क्योंकि साग और रोटी ही बना है, तो बस यही कढ़ाई है और जो तवा वगैरह है और जो दो तीन थाली होगा जो बच्चे लोग खाएंगे और उनके पापा का। तो फिर आएगी सृष्टि तीन बजे, तो वही धुलेगी क्योंकि व्रत होता है तो फिर मैं बर्तन थोड़ा कम ही धुलती हूँ, और क्योंकि जूठन होता है और फिर से नहाना तो होता ही है शाम को, फिर भी मैं अगर कोई करने वाला है तो चलो कोई बात नहीं है, अब परहेज कर ही लेना चाहिए, नहीं है कोई करने वाला तभी हमको करना चाहिए क्योंकि भगवान भी जानते हैं। और यहाँ पे सब कुछ बन चुका है और तो खाना पीना हो चुका है फ्रेंड्स, बच्चे लोग अपना खा चुके हैं और सृष्टि आई थी तो उसने बर्तन वगैरह धुल दिया है। तो फिर चलते हैं अब आ, शाम के पूजा का तैयारी करना, क्योंकि वीडियो का एंड शाम को ही कर रहे हैं। इस टाइम पे साढ़े चार बज रहा है, तो हमने कहा वीडियो का एंड भी कर लेते हैं। और छोटा सा ही ब्लॉग है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर चलते हैं वीडियो का एंड कर लेते हैं। और अब वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करिएगा। और आज गुरुवार है फ्रेंड्स, तो फिर देख सकते हैं मेरा फेस का हाल ऐसे ही रहता है, क्योंकि मॉर्निंग में जब पूजा करते हैं, हल्दी का कुमकुम वगैरह लगाते हैं, तो बस ऐसे ही सिंपल से ही रहते हैं। गुरुवार को कुछ भी ना तो कपड़ा धुलते हैं और ना ही बर्तन धुलने का कोशिश करते हैं, क्योंकि आजकल बर्तन में भी साबुन लगता है तो फिर उसको भी नहीं धुलते हैं। और सृष्टि आ जाती है तो धुल के अपना सब कुछ रख देती है और ज़्यादा कुछ बर्तन भी नहीं होता है। अक्सर गुरुवार को ज़्यादा वो वाला खाना नहीं बनाती हूँ कि ज़्यादा बर्तन हो, क्योंकि बच्ची को ही धोना पड़ता है, इसीलिए सब्जी रोटी ही चलता है गुरुवार को। तो फिर ज़्यादा लेंथी नहीं करेंगे ब्लॉग को, और प्लीज़ सपोर्ट करिए फ्रेंड्स, और अपना प्यार और सपोर्ट इसी तरह से बनाए रहिएगा। और वीडियो देखने के लिए thank you, bye bye friends.